है गाइज वेलकम टू जैपूर फूड एंड शॉपिंग गाइड जो मैंने बनाई है आई होप आपको जरूर पसंद आएगी मैंने ट्राई किया है कि मैं जैपूर की बहुत पुरानी और फेमस शॉप्स को कवर करूं खाना हर जगे मिल जाता है आप जिस होटल में स्टेक क हो जाता है मैंने यही कोशिश की है कि सिटी की पुरानी शॉप्स को मैं एक्स्प्लोर करूं और ट्रेडिशनल स्टाइल से जो अथेंटिक रेसेपीज हैं जो आज भी वो शॉप्स फॉलो कर रही है मैं उन्हें आपके सामने लेकर आऊं आउँ आपको यह वीडियो आपक फेमस है और यह पैकिंग हो रही है घर लाने के लिए बहुत ही टेस्टी इनकी कचोडी है जो राजस्थानी स्टाइल की कचोडी होती है और इसी के साथ में यह है तिवारी धाबा क्योंकि हमें एक हफते तक स्टे करना था तो हमें होमली फूड चाहिए था बहुत ही पेस्टी है वैसे तो जैपूर में हर जगे आपको बहुत अच्छा खाना पीना मिल जाएगा बट हम स्पेशली आई हैं चोडा रास्ता पे पूरन कचोरी वाले काफी फेमस यह शॉप है और बहुत जादा है अंदर जाके नहीं है आप किसी से भी पूछ के यहां पे पहुंच जाएंगे वैसे मैं इनका एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और इनकी कचोडी ना यह सर्फ करते हैं दही के साथ बहुत फ्रेश दही और बहुत टेस्टी यह देखिए यह 1963 से है यहा की बर्फी बहुत फेमस है और यह देखिए यह ना सेव निकाल रहे हैं यहां पे बेसन के राजस्थान में बेसन के सेव बहुत जादा खाये जाते हैं और काफी चटपटे भी रहते हैं लेकिन आप सिंपल भी ले सकते हैं मतलब डेली बेसिस पे ना चाय के साथ नाश्ते में बहुत जादा खाये जाते हैं और इनका कलाकंद और मूंडाल बर्फी वाज अमेजिंग काफी रश रहता है इनकी शौप पे और मैं यहां पे ट्राइ कर रही हूं कलाकंद जो की बहुत फ्रेश है और बहुत ही अच्छा लगा मुझे यह और यहां पे हम जा रहे हैं मसाला चौंक जो की है राम निवास बाग के बिलकुल पास में और बिलकुल सामने यह है म्यूजियम यह पांच बजे बंद हो जाता है और हम लेट थे लेकिन बाहर से मैंने सोचा क्यों ना इसे देखी लिया जाए दस मिनट यहां पे खड़े ह के और बिलकुल इसके सामने है यह मसाला चौंक जो की बहुत बढ़िया जगा है एम्बेंस भी बहुत अच्छा है यहां पे आप फेमस जितनी भी शॉप्स हैं जैपूर की उनका चाट खाना इंजॉय कर सकते हैं काफी एंजॉय करते हैं यहां पे लोग शाम के टाइम और अच्छा सीटिंग स्पेस है यहां पे आप यहां पे क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं अपनी फैमिली के साथ और यहां पे मैं वेट कर रही हूं मिस्टर बराड का वो लाए है मून दाल चीला और यह कांजी वड़ा और मिस्टर बराड ना फर्स टाइम ट्राइब करेंगे कांजी वड़ा यह पीतल की है बैया और यह है फेमस गुलाब जी चाई वाले आप जैपूर में किसी से भी पूछेंगे तो आपको वो गनपती प्लाजा की शॉप बताएंगे गुलाब जी चाई वाले बहुत फेमस हैं जैपूर में और ये देखिए, ये न मैं पूरा इनका प्रोसेस देख रही थी, कैसे बनती है इनकी चाय, दो हजार कप्स चाय ये पर डे बनाते हैं, और सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि पीतल के इनके सारे बरतन है, जिन में चाय बनती है और रोज के कितने कप चाय बन जाती है? नहीं, नहीं, बारा कुम पड़ा है, बारा मर मांगो है, दो हजार कप? ये है तंदूली चाय, गुलाब जी का स्पेसल चाय वाले है, सबसे स्पेशलिटी आपकी ये है? एक ये और एक केसर चाय ना? चलिए प्रोसेस तो मैंने आपक जोई करते हैं इनकी चाय, टेस्ट में बहुत बहुत अच्छी चाय है, यसे मुझे कमी पसंद आती है कहीं पर चाय, बट इस वाज रेली अमेजिंग, और ये जो आप देख रहे हैं न शॉप ये है, एम आ रोड पे लसी वाला, यहां पे आपको अन गिनत शॉप्स दिख और इतना अच्छा टेस्ट है ना लसी का के मैं क्या बताऊं आपको, आप राम से दो ग्लास लसी यहां पे पी जाएंगे, अंकल जी कुछ तो टिप दीजिए जो बाहर से आती हैं, उन्हें कैसे पता चले ओरिजिनल लसी वाला कौन है, अच्छा, और दुकानों पे किसी स्वीनाथ दिखा हुआ है, श्याम दिखा हुआ है, इस पेशल दिखा हुआ है, लसी वाला उंगी होंगा है, यह एक ही है, एम आई रोड, रेगुलर यही है, बहुत ही बढ़िया लसी अंकल, आपकी थैंक्यू, आप पीजे, फिर बताइए, लेली मैंने, लेली मैंने, ब धुलाई होती है, अमेजिंग, बहुत अच्छा लगा मुझे देखके, और यह है, फेमस एल एम बी होटेल, जहां पे हमारी मम्मी के टाइम पे, वो लोग आया करते थे, सोचिए कितना पुराना है यह, और इनका घेवर और मिठाईया बहुत फेमस हैं, और अंदर और यह मैंने सोचा, मैं आपको रेस्टरों भी थोड़ा सा दिखा देती हूं, यहां पे हमेशा ही वेटिंग जाती है, अभी चार बजे हुए है, इसलिए रश नहीं है, और यह अब हम आ गए है, सरदार जी, लसी और कचौडी वाले, बापू बजार से जब आप नेरू बजार की तरफ आएंगे, मतलब सीधा सीधा ही आएंगे, तो यह शौप आपको दूर से दिख जाएगी, हीं की कचौडी वाज टू गुड, मतलब बहुत ही जादा अच्छा है इनका खाना, यह देखिए साबु तोडद की दाल दिख रही है कचौडी में, और स्ट्रॉं ही इनका फ्लेवर है, मिस्टर ब्राड बहुत कम मसाले खाते हैं बट उनको भी यहां पे बहुत मजा आया, और मैं यहां पे ट्राइ कर रही हूँ इनका कुलफी फालूदा जो बहुत अच्छा था, बहुत टेस्टी था, राजस्थान की गर्मी में कुलफी फालूदा और टेस्टी है, और यह देखिए यह है इनका मेन्यू जो की बहुत रीजनेबली प्राइब है, कोई ओवर्प्राइज नहीं लगा मुझे, और अंदर बैठने के लिए भी डीसेंट स्पेस है, तो यू कन इंजोई, और काफी अच्छा एक्स्पिरियंस रहा मेरा, और अब मैं खड़ी हूँ इस चाराए पर मेरे ठीक बीचे है गोल्चा, जो की बहुत फेमस थेटर है, और एक साइड है बापू बजार और इस साइड है नहरू बजार, और ये जो आप आप क्लिप देख रहे हैं, ये है सांगा नेर का, मैं आई हूँ होलसेल की शॉपिंग करने, यहाँ से मैं खरीदूंगी बैडशीट्स, और ये देखिए पहाड लगे पड़े हैं यहाँ बैडशीट्स के, मुझे नहीं पता मैं कैसे चूज करने वाली हूँ काफी सिस्टेमाटिकली यहाँ पे काम होता है, अगर आपको काफी हूज क्वांटिटी में शॉपिंग करनी हो तो आप सांगा नेर आ सकते हैं, और मुझे असा लगता था कि जैपुरी बैडशीट्स अब एक जैसी होती हैं, बट नहीं, बहुत डिफरेंस है, प्रिंट्स यह बापू बजार के बाहर स्ट्रीट शॉपिंग जो होते हैं, छोटे-छोटे वेंडर्स वहाँ पे आप छोटे-छोटे शॉपिंग कर सकते हैं, काफी अच्छा मार्केट लगा मुझे यह, वैसे तो सब शेहरों में सब कुछ मिलता है, लेकिन फिर भी हर शेहर की अपन स्टाफ देखा मैंने, जो कि मैंने शायद चंडिगड में नहीं देखा, और यह देखे, यह गदा टंगी हुई है, मुझे काफी अच्छी लग रही है, काफी विराइटी है, यहां पे ब्रास, कॉपर और एंटीक चीजों की, जैपूर में यह सभी मार्केट आसपास हैं, बापू बजार, जोहरी बजार और किशन पोल बजार, यह सभी आसपास हैं, आप पैदल इने एक्स्प्लोर कर सकते हैं, और स्टार्ट आप बापू बजार से कीजिए, यह देखे, यह जैपूरी हैंड बैग्स मुझे बहुत अच्छे लगे, जो कि मैंने अपने शहर में तो नहीं देखे, हर शहर में अपनी ही एक अलग वेराइटी होती है, यह है जोहरी बजार, यहाँ पे आप एंटीक सिल्वर की ज्विलरी, सेमी प्रेशियस टून्स, बहुत ही अच्छा कलेक्शन और वेराइटी है यहाँ पे, आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं, शॉप शॉपिंग करते हैं, लेकिन वेराइटी खतम नहीं होगी, और मैं भी बहुत इंजॉइ कर रही हूँ यहाँ पे शॉपिंग करना, थेले पे खड़े होके, अगर आपने गोलगप्पे नहीं खाए, तो समझ लीजे, आपका ट्रिप ही अधूरा रह गया, ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं एंजॉइ ना करूं गोलगप्पे, और यह देखे, यह हैं कुशन कवर्स, कॉटन के, जो काफी अच्छे लग रहे हैं मुझे, और जितना आप देखते हैं ना, उतना कन्फ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा लें और कौन सा छोड़ें, और यह जो शॉप है ना, यह ह प्राइट यह यह जो और भी होता है, यह जो पित है और मुझे बटाया है, और यह स्क्रीन प्रिंट्ग में पता नहीं चलते हैं इसमें इसमें जिसी साथ ऊलावर एग जोड़ाईट विह ब्राइग है, जो यह हैं पर इन्हों ने मुझे बताया कि यह घोलसेल के साथ-स बहुत जेन्वन है इनके काफी अच्छी शॉप है यह अगर आप शॉपिंग करना चाहें तो जरूर यहाँ पे आएं मैं एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी काफी दूर दूर तक इनका समान जाता है और काफी अच्छी डीलिंग है और यह मेरी शॉ कोड कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए बाबाई एन लव यू आल